कि नीची उतरो कोना तुम लोग अब नीची उतर छोड़ा मुझे क्या कर रहे हो मेरे साथ दे चलो इसे सर्दार इसके ड्रैवर का क्या करना है छोड़ दो उसे हमारा काम इससे है सालो तुम लोग मुझे जानते नहीं हो अगर तुम पता होताना मैं कुम हूा हू तो तुम कभी ये जुरत ना करते हैं हो म किसी चीज को नहीं चानते हैं अब सिर्फ एक और इस पैसा तुझे क्र्णा अब करने के मैं बहुत बगड़ी मिली है किसने दीया है मेरी सुपारी तेरी सुपारी हमें बड़े साप ने दिया है और तुझे लेगे भी उसी के पाँ जा रहे हैं तुम्हारे बड़े साप की आसी की तैसी छ़ड़ा मुझे हाथ इसके बोच चले हैं हत्करी लिगाओ उसे कब तक बहुत के रखोगे मुझे ले चलो इसको डे बे मालक, मालक छोटे साब को किसी ने कि डैप कर लिया मारे जाने या, क्या हो गया, क्या मत आ गया, थोड़ा सांस तो ले ले मालक गजब हो गया, छोटे साब को किसी ने कि डैप कर लिया अच्छा तू जा अपना काम कर मुझे तेल लगवाने दे अई तेरे हाथों में जान नहीं है जोर से दबा बांदो इसको बड़े साब को मैंने फून कर दिया वो आने वाला होगा आने देख लेता हूँ तेरे बड़े साब को भी बड़े साब का हुकमता इस लड़के को आज भी नहीं आनी चाहिए यह तो तुझे मार मार कदू बनाने था कदू वेंगन के बरते इसे डाकू नहीं कॉमीडियन होना चाहिए था अब यो जबान समाल के बात कर नहीं तो दूंगा एक उल्टे हाथ की क्यों सीधे हाथ पर छाले निकले हैं तेरे तुम मर ही ना जाए मेरे हाथों से वाश्रूम जाना है मैंने क्यों पैमपर नहीं पहना तुने पता नहीं क्यान गुना हों की सदा मिल रही है मुझे ख्यार रखना इसका जे बड़ा सियान है कहीं ये ना हो तुमें चक्मा दे के भाग जाए मैं निमाज पढ़ लूँ 900 चुए खाने के बाद बिली हाज को चली है किड्नैपर भी नमाज पढ़ते होते हैं क्या बेटा हमने आज तक किसी का नुकसान नहीं किया और ना हम बुरे लोग है अच्छा किसी को किड्नैप करना कोई सवाब का काम है अब यो डेड़ शाने ज्यादा किच-किच मत कर ये हमारा पेशा है और हमें इस काम के पैसे मिलते हैं आप नमाज पने सरदार हम देख रहे हैं इसे लूजर्स तुम चाहते तो मेरी तरह बिजनेस करके भी पैसे कमा सकते थे बिजनेस लो आगे बड़े साब ले आए तुमें से ये आवाज कुछ जानी पहचानी लाग रही है खुलो इसकी पटी अबा आप आप ने मुझे किडनेप करवाया है बे शरम बहुत बड़ा बिजनेस मैन बन गया है तू अबा आप ने इन डाकूँ के हाथ अपने सगे बेटे को किडनेप करवाया क्यों बे गहरत तुझे पता भी है तू अपनी माँ से आखरी बार कब मिला था अबा यही कोई एक महीना हुआ है दो महीने हो गए तेरी मा रोस दर्वाजे पे बैठके तेरा इंतजार करती है उपर से तुझे फून करती है तू फून नहीं उठाता अबा आपको पता तो है मैं अपने काम कारोबार में बीजी होता हूँ तू अपने कारोबार में इतना बिजी हो गये जिनों ने तुझे पैदा किये तेरी परवरेश किये तेरे पास उनके लिए टेम नी है अच्छा माफी चाहता हूँ अबबा ये कौन सा तरीका है समझाने का लातों के भूत बातों से नहीं मानते खोलो मुझे खोलो उसे जल्दी करो चल अपनी माँ से मिलने अब शुक्रिया डाकू भाई खोलो इसे ओ इसे तो खोल दे बस ठीक है अम माँ से मिलना है चलो दोस्तों वीडियो बनाने का मकसद ये था कि काम कारोबार के साथ साथ अपने करीबी रिष्टों को भी टाइम देना ना भूलें